अप्डेट्स कॉंसलिंग थीचिंग यहां मिलेगा सब स्टुडेंज जिस प्रिज द बेल आइकन और सब्सक्राइब महामना एजुकीशन हाब संजय गांधी पोस्ट ग्रैजुएट इंस्टिटूट लखनव का बेसी नर्सिंग के अप्लिकेशन फॉर्म आ गया है आप सभी जितने भी आस्पेरेंट्स हैं जो बेसी नर्सिंग की तरफ अग्रेसर होना चाहते हैं या इस कोर्स को करना चाहते हैं तो क्रिप्या करके इसके लिए अप्लिकेशन स्टार्ट हो चुका है आप भी अपने अप्लिकेशन को फिल कर लीजे आप किसी भी सर्च इंजन में जाएए और टाइप की jsgpgi.ac.in तो आपके सामने ये पेच खुलेगा जो अभी आप स्क्रिन के उपर देख रहे हैं और यहां थोड़ा बड़ा करता हूँ मैं आपको दिखाने कोशिश करता हूँ सब्सक्राइब करता है और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी होती है उन स्टुडेंट्स की वो क्लास 12 पास होने चाहिए physics, chemistry, biology और English ये चार सब्जेक्ट उनके क्लास 12 में होने चाहिए अब मैं आपको Press Trust of India के रिपोर्ट के मुताबिक बिस्तार से बता देता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़े और चाहिए संजे गांधी Postgraduate Institute लखनव में admission के लिए BSc Nursing Course में Sanjay Gandhi Postgraduate Institute of Medical Sciences Lucknow has invited application for admission to its 4-year BSc Nursing Course for Academic Year 2019-20. Candidates who wish to apply for the course can visit the website sgpgi.ac.in to apply online. The entrance examination for the same will be held on July 14, 2019 तो आपका जो entrance examination है वो 14 July को होगा Total number of seats की बात करते हैं तो इसमें total BSc Nursing जैसे course में 40 seat हैं जिसमें 21 unreserved है 9 reserved for schedule cost and 10 reserved for other backward cost Age limit और बाकी चीज़ों की बात करते हैं तो age limit 17 to 24 years आप होने चाहिए as on 31st of December 2019 आपके marks जो है class 12 में कम से कम 50 परतिशत होने चाहिए general category के लिए और 45% reserved category के लिए और class 12 तक आपने physics, chemistry, biology और English ये चार मुखे subject पढ़े होने चाहिए ये जरूरी है इसके लिए तो क्रिप्या इस वीडियो को maximum लोगों तक share किजिए अगर पसंद आया तो like किजिए और अगर इस channel को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो क्रिप्या करके subscribe भी कर लें Thank you for watching and all the best for your bright future